वीडियो दिखने के लिए सब्सक्राइब करें जनसत्ता.com बेल आइकन दबा कर पाएं लेटिस्ट नोडिफिकेशन्स नमस्कार स्वागत है आपका जनसत्ता पर राजस्थान में सियासी हल चल तेज है सियम असोग गहलोत अपनी सरकार बचाने की पुर्जोर कोशिसों में जुटे हैं लेकिन राजस्थान में या कोई पहला मौका नहीं है जब किसी सियम को अपनी ही पार्टी में बगावत ये यू कहें सियम की कुर्सी बचाने के लिए जद्दो जहत का सामना करना पड़ा हो 6-6 साल पहले भी कांग्रेस में कुछ ऐसे ही हालात बने थे उस वक्त ततकालीन प्रधान मंतरी पंडित जवाहालाल नहरू भी कांग्रेसी सियम की कुर्सी नहीं बचा पाये थे तो आई ये रूबरू होते हैं राजस्थान के उस सियासी किस्से से जिसमें पंडित नहरू भी नहीं रोक पाये थे कांग्रेस में बगावत और छोडनी पली थी सियम को कुर्सी दरसल दैनिक भासकर में छपी खबर के मताबिक साल 1952 में राजस्थान विधान सभा के चुनाव होए थे दिगच कांग्रेसी नेता जैनरायान ब्यास के नेत्रुत में पार्टी ने 160 में से 82 सीटे जीत ली लेकिन ब्यास खुद दो जगहों से चुनाव हार गए जिसके चलते ब्यास की जगह टीका राम पाली वाल को सीम बना या गया लेकिन इस बीच किसंगर से चुनाव जीतने वाले चांदमल मेहता ने अपनी सीट खाली कर दी और ब्यास ने वहां से उपचुनाव लडा ब्यास के चुनाव जीतते ही आला कमान द्वारा पालीवाल को हटा कर जय नरायन ब्यास को सीम बना दिया गया ब्यास को ततकालीन पियम पंडित नहरू का करीबी माना जाता था लेकिं 1994 में यानिकी 6-6 साल पहले राजस्थान के ततकालीन सियम जय नरायार ब्यास के खिलाप कॉंग्रेस में बगावत हो गई बगावत के चलते व्यास को सियम पत्से इस्तीफा देना पड़ा दरसल हुआ यू के सरकार बनने के कुछ साल के अंदर ही 38 साल की युवा नेता मोहनलाल सुखाडिया ने सियम जय नरायार ब्यास के खिलाप बगावत का बिगुल फूग दिया तब पियम पंडिक जवाहल लाल नेहरू ने ब्यास की सरकार बचाने की पूरी कोसिस की लेकिन उन्हें काम्याबी नहीं मिली कॉंग्रेस ने पार्टी के तकालीन महासचिव और कदावर नेता बलवंत राय महता को दिल्ली से जय पूर भेजा लेकिन नतीजा वही रहा व्यास की कुर्सी नहीं बची क्योंकि कांग्रेस विधायकों ने मतदान के जरिये से नेता चुनने का फैसला लिया और इस वोटिंग का फैसला यूआ नेता सुखालिया के पच्छ में आया इधर कॉंग्रेस कार्याले में जैसे ही नतीजों का ऐलान हुआ बताया जाता है कि सीम जै नरायार व्यास एक तांगे में बैटकर सीम आवास पहुँच गए अब अगर बात मौजूदा समय की करें तो राजस्थान कॉंग्रेस की राजनीत में 1954 वाली कहानी दोहराई जा सकती है सुखालिया के तरह ही यूआ नेता सचिन पाइलट ने सीम असोग गहलोत के खिलाब बगावत का बिगुल फूंग दिया है हाला कि अब ये देखने वाली बात होगे कि इस बार कॉंग्रेस आला कमान राजस्थान में सरकार बचा पाता है या फिर छाचछ साल पुराना इतिहास दोहराया जाएगा तो इस रिपोर्ट में हमने आपको राजस्थान के सियासत से जुड़े एक किस्से से रूबरू कराया ऐसे ही दूसरे सियासी किस्सों के लिए बने रहें जनसत्ता के साथ और राजस्थान की सियासत से जुड़ी हर खबर के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करना ना भू कुले!